Income tax dot G O V dot in पर आपको एक डेटा दिखाई दे रहा है कि 26 जुलाई तक 5 करोड़ ITR फाइल हो चुकी है। Income Tax डिपार्टमेंट ने लेटेस्ट एक ट्वीट भी किया जिसमें यही बताया कि 5 करोड़ ITR हमारी असेसमेंट ईयर 24-25 की फाइल हो गई है 26 जुलाई तक। ठीक है, this is 8% more than ITR filed in the preceding year. Over 28 lakh ITR were received on 26 July itself. एक दिन में 28 लाख ITR फाइल हुई है और अब तो ये सिनेरियो और बढ़ जाएगा 31 जुलाई तक। अब सभी पर्सन्स को प्रॉब्लम ये आ रही है कि पोर्टल ठीक से काम नहीं कर रहा। तो पोर्टल के लिए यहाँ क्या लिखा है देखिए, Infosys is the technology partner of Income Tax Department for operating the e-filing portal. They have been instructed to ensure uninterrupted services and has ensured uninterrupted service during the e-filing peak period. Period. तो यहाँ पे बताया कि जो Income Tax Department का पोर्टल है वो हैंडल करता है इन्फोसिस और वो बिल्कुल आपको इन अनइंटरप्टेड सर्विसेज दे रहा है, यानी बिल्कुल हैजल फ्री ITR आप Income Tax Portal से फाइल कर पा रहे हैं, जबकि ऐसा एक्चुअली नहीं है। Taxpayers के साथ बहुत प्रॉब्लम्स आ रही हैं ITR फाइल करने में। आप देख रहे हैं CA Guru Ji, मैं हूं CA पूजा। स्क्रीन पे आपको दिख रहे हैं कोर्सेज, ये सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं C A Guru ji classes dot com पर। यहाँ कोर्सेज एंड कॉम्बो कोर्सेज के सेक्शन को आप एक बार विजिट कर लीजिए और हमारे डेली फ्री आर्टिकल्स पढ़ने के लिए विजिट करें tax updates के सेक्शन को C A Guru ji classes dot com पर। यहाँ पर Income Tax Portal पर ही आपको टेक्निकल प्रॉब्लम अगर आ रही है तो उसके केस में किसे रीच करना है वो हेल्पलाइन नंबर्स भी दिए हैं, ये आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, और एक ईमेल आईडी भी यहाँ पर दे दी गई है। तो अभी Date extension की कोई भी उम्मीद आप Income Tax डिपार्टमेंट की तरफ से मत रखिए। आप अपनी ITR अभी 2 दिन बाकी हैं, जितनी हो सके निपटा लीजिए 31 जुलाई तक। 31 जुलाई तक अगर आप ITR फाइल नहीं करेंगे तो आपको बहुत सारे लॉस बियर करने होंगे। नंबर 1, इंटरेस्ट। अगर आपके किसी क्लाइंट का या आपका खुद का Tax लाइबिलिटी बनेगा तो अब आप उसको 31 जुलाई के बाद अगर फाइल करोगे तो 1% की आपको जो है एक्स्ट्रा इंटरेस्ट लाइबिलिटी बनेगी पे करने के लिए। फिर चाहे Date extend हो या ना हो, ये दोनों ही सिनेरियो में सिचुएशन सेम रहेगी। 31 जुलाई के बाद अगर किसी ऐसे पर्सन की ITR आप फाइल करोगे जिनका Tax पेबल बनेगा तो उस पर एक महीने का एक्स्ट्रा 1% इंटरेस्ट उनको बियर करना पड़ेगा। अगर Date extend नहीं हुई तो आपको लेट फीस के साथ ITR भरने की ऑप्शन दी जाएगी। सेक्शन 234F में अगर आपकी इनकम अप टू 5 लाख होगी तो 1000 आपसे लेट फीस ली जाएगी और अगर अबव 5 लाख होगी तो फिर आपसे 5000 की लेट फीस ली जाएगी। जिनकी इनकम एग्जाम्पशन लिमिट से कम होती है उन पर ये लेट फीस भी एप्लीकेबल नहीं होती। बट अगर आप ITR को लेट फाइल करते हो और लॉस को कैरी फॉरवर्ड करना चाहते हो तो बिलेटेड ITR के केस में आप लॉस को कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकते हो। ठीक है, इसके अलावा आप अननेसेसरी ITR को जितना डिले करोगे आपको उतना ही प्रेशर रहेगा कि मुझे अपनी ITR फाइल करनी है, मुझे अपनी ITR फाइल करनी है, क्योंकि जब तक हम किसी काम को निपटा नहीं देते तब तक हम प्रोकेस्टिनेट करते रहते हैं कि वो काम हमारे ऊपर ऐसे प्रेशर की तरह बैठा रहता है। ठीक है, तो आप जितना जल्दी अपनी ITR को निपटा पाएँ उतना अच्छा रहेगा। मैं आप तो जितना जल्दी हो सके Income Tax Portal पे आके अपनी ITR को फाइल कर लें। पोर्टल पे प्रॉब्लम्स तो आ रही हैं, पर ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं चल रहा है। और ITR की डेट अगर एक्सटेंड हुई भी ना, मान लो एक परसेंट ही चांस है कि ITR की Date extend होगी, तो वो होगी 31 July को, क्योंकि अगर इतनी सारी ITR फाइल हो रही है, ये डेटा जो प्रोड्यूस किए जाते हैं ये इसीलिए किए जाते हैं कि जब इतनी सारी ITR फाइल हो रही है एक दिन में 26 लाख ITR फाइल हो रही है, that means portal सही से काम कर रहा है। अगर 31 July को पोर्टल में कोई दिक्कत आई तभी रात नाइट में आप मानिएगा कि कोई Date extension की आपके पास news आएगी, ट्वीट के थ्रू ही आएगी मेजरली। ठीक है, और अगर ये आती भी है तो आपको बेनिफिट क्या होगा? Tax प्रोफेशनल्स के पास तो पूरा प्रेशर रहेगा ही 31 July तक, है ना। कोई लास्ट डेट पे आता है, वैसे भी लास्ट डेट पे तो ITR किसी क्लाइंट की लेना भी हम तो प्रेफर नहीं करते, क्योंकि उस दिन पोर्टल ना चले तो फिर वो लेट फीस अगले दिन हमें बियर करनी पड़ेगी। तो आपको ये मानना ही नहीं है कि ITR की डेट बढ़ेगी, 31 July की डेट बढ़ेगी। अगर किसी सिचुएशन में पोर्टल ने काम नहीं किया तो ही ऐसा हो सकता है। आप पास्ट सिनेरियोज को भी देखें, ITR की कोई Date extension नहीं हुई है। तो चाहे पोर्टल पे कितनी भी दिक्कत आ रही है, आपको थोड़ा बहुत तो वो वर्क करता है, ऐसा नहीं है कि वर्क ही नहीं कर रहा, तो आप कोशिश करें जितना हो सके काम को निपटा लें। ITR से रिलेटेड वीडियोस, बजट से रिलेटेड, gst से रिलेटेड वीडियोस सारी मेरे चैनल पे लगातार आ रही हैं। इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिए हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, आपके लिए बिल्कुल फ्री है, और अपने फ्रेंड्स के साथ भी वीडियो को भी शेयर कर दें और इस चैनल को भी शेयर कर दें, ये बिल्कुल फ्री है।
Guruji classes dot com पे यहाँ पे हमारे कोर्सेज़ के लिए जाइए, कोर्सेज सेक्शन में यहाँ आपको कोर्स दिख रहे हैं, trademark registration, income tax ITR and TDS, GST course, automation of balance sheet, TDS and TCS का course, accounting with Tally Prime, company registration and then आपको लगेगा कि कुछ कोर्सेज के नाम यहाँ रिपीट हो रहे हैं। एक्चुअली जो थंबनेल येलो कलर में है वो लिमिटेड वैलिडिटी के कोर्सेज हैं और जो ब्लैक कलर के ये थंबनेल हैं ये लाइफ टाइम वैलिडिटी के कोर्सेज हैं। कोर्सेज में कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ वैलिडिटी में डिफरेंस है। जिस भी कोर्स में आप इंटरेस्टेड हैं उस पर क्लिक करें। जैसे आपको ये कोर्स बाय करना है, यहाँ आने के बाद सबसे पहला काम करें कि यहाँ पे अबाउट द कोर्स दिया है, शो मोर करें और इस कोर्स के बारे में आराम से पढ़ें। 10-15 मिनट आराम से यहाँ स्पेंड करें और जब आपको लगे कि ये कोर्स आपकी नीड को सेटिस्फाई कर रहा है तो बस ऐड टू कार्ट कर दें। ऐड टू कार्ट करते ही आपसे कुछ बेसिक इन्फो आपकी पूछी जाएंगी और आपका यहीं से यूज़र नेम एंड पासवर्ड भी क्रिएट हो जाएगा, जिसके बाद आप यहाँ पे लॉगिन करके ही कोर्स को देख पाएंगे। तो बहुत ही ईजी है हमारे कोर्सेज में एनरोल करना। और यहाँ पे कॉम्बो कोर्सेज का भी सेक्शन है, तो अगर आपको लगे कि मुझे तो gst भी सीखना है, Income Tax भी सीखना है, ITR भी सीखना है, तो आपके लिए हमारे कॉम्बो कोर्सेज अवेलेबल है। तो ca guruji classes dot com पर आए और हमारे कोर्सेज का बेनिफिट लें। किसी भी तरह की क्वेरी के लिए कॉन्टैक्ट का टैब है, आप टीम के साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much for watching.